हेलो फ्रेंड्स, TestWala के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक रहेगा विवाह, विवाह की पद्धतियाँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले विवाह होता क्या है, इसकी एक परिभाषा जान लेते हैं। देखिए, विवाह जो है विद एंड वाह, इन दो शब्दों से मिलके बना है, जिसका अर्थ होता है विशेष रूप से वहन करना। वहन करना मतलब उत्तरदायित्व लेना किसी का, ठीक है। गृहस्थ आश्रम में प्रवेश का द्वार है। व्यक्ति जब ब्रह्मचर्य आश्रम को कंप्लीट करता है तो वह गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करता है। विवाह के माध्यम से ही वह गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करेगा। परिवार की आधारशिला है विवाह। विवाह के बाद ही आपका परिवार की पूर्णता होगी, ठीक है। बोगार्डस ने परिभाषा दी है, स्त्री पुरुष को पारिवारिक जीवन में प्रवेश कराने वाली संस्था का नाम ही विवाह है, ठीक है। तो ये आप जब भी विवाह से संबंधित क्वेश्चन आए तो वहाँ पे आप इनमें से किसी की भी एक की परिभाषा का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ लूसी मेयर की परिभाषा है। लूसी मेयर के अनुसार विवाह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिसके द्वारा स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता की वैध संतान कहलाता है या माना जाता है, ठीक है। मुर्डाक, मुर्डाक के अनुसार विवाह को किस तरीके से परिभाषित किया गया है? मुर्डाक ने कहा है कि यौन संतुष्टि के साथ आर्थिक एवं सामाजिक सहयोग प्रदान करने वाली संस्था का नाम विवाह है, ठीक है। तो यहाँ पे ये तीन प्रमुख विद्वान हैं, उनकी परिभाषाएं हो गई। आप ये भी लिख सकते हैं कि विवाह वह संस्था है जिसके द्वारा मानव समाज यौन संबंधों को वैधता प्रदान करता है। यहाँ पे विवाह का हमने उसका क्या अर्थ होता है और जो विभिन्न विद्वान हैं उनके अनुसार विवाह की क्या परिभाषा है, तो वो देख लिया। इसके बाद नेक्स्ट, हिंदू धर्म में विवाह के पद्धतियाँ और हिंदू संस्कृति में विवाह के प्रकार, या फिर इस तरीके से पूछा जा सकता है वैदिक, उसमें वैदिक सभ्यता में विवाह की कौन-कौन सी पद्धतियाँ प्रचलित थीं, ठीक है। तो ये देखिए, इसमें कुल आठ तरीके के विवाह हैं जिन्हें वैदिक काल में मान्यता प्राप्त थी। इनमें से चार विवाह जो थे उन्हें अच्छा माना जा माना जाता था, जबकि जो चार विवाह थे उन्हें निम्न कोटि का माना जाता था, ठीक है। तो इसमें देखिए पहला रहेगा जो उत्कृष्ट या उच्च कोटि के विवाह थे, उसमें ब्रह्म विवाह, देव विवाह, आर्ष विवाह और प्रजापत्य विवाह, ठीक है। जबकि जो निकृष्ट या निम्न कोटि के विवाह थे उसमें गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस विवाह और पैशाच विवाह, ठीक है। तो ये आपके कुल आठ विवाह हैं। इनमें से देखिए या तो आपसे थ्री मार्कर क्वेश्चन बन सकते हैं, किसी भी एक विवाह को लेकर थ्री मार्कर आपसे पूछा जा सकता है, तो ये आपको आठों के आठों अच्छे से याद रखने हैं, या फिर यहाँ से एक आपका इलेवन मार्कर क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो इसमें आप इंट्रोडक्शन में लिखेंगे, हिंदू धर्म में विवाह को एक संस्कार के रूप में माना गया है। यह सोलह संस्कारों में से एक संस्कार था, इसे पाणि ग्रहण संस्कार कहते हैं। मनुस्मृति में आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है, ठीक है। तो आप इसको चार चार के भाग में डिवाइड कर सकते हैं। इसके बाद आपका पहला विवाह हो जाएगा, यह है ब्रह्म विवाह। ब्रह्म विवाह में क्या रहेगा? ब्रह्म विवाह में देखिए क्या रहेगा, दोनों पक्ष हैं वे समान वर्ग के होंगे। इसमें कन्या के पिता श्रेष्ठ वर्ग का चयन करके उसके साथ अपनी कन्या का विवाह करेंगे। वर जो होगा वह वेदों का, उसे वेदों का ज्ञान होगा। यहाँ पे कन्या का दान किया जाता है। आठ जो विवाह हैं उनमें यह सर्वश्रेष्ठ विवाह माना गया है। वर्तमान में जो अरेंज मैरिज है वह इसी का एक रूप है, ठीक है। तो ये ब्रह्म विवाह आपका इम्पोर्टेंट है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका देव विवाह। देव विवाह में क्या रहेगा, जो कन्या है उसका विवाह पुरोहित के साथ किया जाएगा। पुरोहित जिसे यज्ञ, कर्मकांड और वेदों का ज्ञान हो वह पुरोहित कहलाता है। पुरोहित के साथ इसमें कन्या का विवाह किया जाता है। कन्या को आभूषण आदि से सुसज्जित करके उसका दान किया जाता है। ऐसा माना जाता है इसमें कि देवों के साथ विवाह किया जा रहा है, ठीक है। और यही जो देव विवाह इसी से प्रचलित हो गया, आगे जाके देवदासी प्रथा का चलन हुआ, ठीक है। इसके बाद है आपका नेक्स्ट है आर्ष विवाह। देखिए आर्ष का अर्थ होता है ऋषि, ठीक है। इसमें क्या रहेगा, विवाह करने का इच्छुक ऋषि जब कन्या के पिता को एक जोड़ी गाय और बैल देता है तो वह विवाह की इच्छा जाहिर करता है और इसमें विधि विधान से विवाह को संपन्न किया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका प्रजापत्य विवाह। ठीक है, प्रजापत्य विवाह ये ब्रह्म जो विवाह था उसी के समान है, ठीक है। इसमें क्या रहेगा, जो वर रहेगा वह अभिजात वर का रहता है, वर का चयन करके अपनी कन्या के लिए योग्य वर का चयन करता है और सामाजिक धार्मिक दायित्वों का निर्वहन करने की शपथ दिलाई जाती है। धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होता है, ठीक है। इसके बाद आपका गंधर्व विवाह, इसे प्रेम विवाह भी कहा जाता है, जो आजकल लव मैरिज है, यही गंधर्व विवाह का एक स्वरूप है। निम्न कोटि का विवाह है। इसमें क्या रहता है कि माता पिता या परिवारजनों की अनुमति के बिना ही वर और कन्या बिना किसी रीति रिवाज के आपस में विवाह कर लेते हैं, तो ये गंधर्व विवाह कहलाता है। इसमें बिना बिना किसी रीति रिवाज और अनुमति के ये विवाह किया जाता है, ठीक है। वर्तमान में जो लव मैरिज होती है वो यही है, मतलब गंधर्व विवाह का ही स्वरूप है और ये सबसे ज़्यादा आपको भंवरकुआं पे देखने को मिलेगा। बस अंतर इतना है, पहले ये गंधर्व विवाह पूर्णता को प्राप्त हो जाता था, वर्तमान में पूर्णता को प्राप्त नहीं हो पाता। थोड़े ज़रूर देखने को मिल सकते हैं, परंतु उनका विवाह ब्रह्म विवाह या प्रजापत्य विवाह के रूप में ही होगा। इसको निम्न कोटि का विवाह पहले भी कहा जाता था, आज भी इसको वही माना जा सकता है। तो जो भी लोग गंधर्व विवाह के बारे में विचार कर रहे हों वह प्रजापत्य या ब्रह्म विवाह की ओर अपना रुख करें, इसी में आपकी भलाई होगी, ठीक है। इसमें आप उदाहरण लिख सकते हैं कृष्ण रुक्मणी का विवाह और राजा दुष्यंत और शकुंतला का विवाह, ठीक है।
ये आप लिख मत देना, मैंने केवल आपको समझाने के लिए लिखा था। इसके बाद है आपका नेक्स्ट असुर विवाह। असुर विवाह में ये वधु मूल्य पर आधारित विवाह कहलाता है। ये भी निम्न कोटि का विवाह है। इसका प्रचलन वर्तमान में पश्चिमी राजस्थान, हरियाणा के राज्यों में अधिकतर देखने को मिलता है। इसमें क्या रहता है कि जो वर पक्ष रहता है वह वधु मूल्य चुकाता है कन्या के पिता को, और उसके बदले कन्या का विवाह उस वर से किया जाता है, ठीक है। इसके बाद आपका नेक्स्ट है राक्षस विवाह। राक्षस विवाह इसमें क्या रहेगा, कन्या की सहमति के बिना उसका बलपूर्वक अपहरण किया जाएगा और उससे विवाह किया जाता है, ठीक है। यह विवाह क्षत्रिय विवाह भी कहलाता है। क्षत्रिय विवाह क्यों कहलाता है? क्योंकि क्या होता था कि युद्ध में क्या होता था, जो क्षत्रिय अपने विभिन्न युद्धों में जाते थे तो वह वहाँ से कन्याओं का अपहरण करके उनसे विवाह कर लेते थे उनकी सहमति के बिना, इसलिए इसे क्षत्रिय विवाह भी कहा जाने लगा। इसके बाद है आपका अंतिम जो आठवां विवाह है, ये है पैशाच विवाह। इसमें क्या रहेगा, आ, किसी कन्या की अचेत अवस्था, मानसिक दुर्बलता, एक गहन निद्रा की स्थिति में स्थिति का फ़ायदा उठाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाकर, शारीरिक संबंध बनाने के बाद उससे विवाह करना क्या कहलाता है, पैशाच विवाह कहलाता है। यह सभी विवाहों में जो निकृष्टतम विवाह है यही कहलाता है। वर्तमान में यह अपराध की श्रेणी में है, तो अगर कोई भी इस तरीके के विवाह के बारे में सोच रहा हो तो वो बिल्कुल ना सोचे, ठीक है। आप केवल ब्रह्म विवाह पे फोकस कर सकते हैं, अगर इससे ज़्यादा है तो प्रजापत्य विवाह पे फोकस करें, बाकी सारे विवाह आप लोगों के लिए नहीं है। तो इस तरीके से हमारे जो आठों विवाह पद्धतियाँ थी वह कंप्लीट होती हैं। विवाह का क्या उद्देश्य है, ठीक है, तो ये आपसे फाइव मार्कर क्वेश्चन बन सकता है कि विवाह के क्या उद्देश्य हैं, लिखिए, ठीक है। तो विवाह के उद्देश्य, जो विवाह का मुख्य उद्देश्य होता है वह होता है स्त्री और पुरुष के यौन संबंधों को नियमित करना, उसको वैधता प्रदान करना और स्थायित्व प्रदान करना, ठीक है। जो और उद्देश्य होंगे उसमें आपका परिवार बसाना, परिवार का स्थायित्व, परिवार को स्थायित्व प्रदान करना। नेक्स्ट पॉइंट है आपका यौन संतुष्टि। यौन संतुष्टि में आप लिख सकते हैं मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताओं में यौन संतुष्टि भी एक आवश्यकता है। ये विवाह जो है यौन इच्छाओं और व्यवहार, यौन व्यवहारों को नियंत्रित करने का सर्वोत्तम तरीका है। यौन संबंधों को शुद्धता प्रदान करता है विवाह, ठीक है। तो ये आपका नेक्स्ट पॉइंट हो गया। इसके बाद है सामाजिकरण। सामाजिक संबंधों को विस्तार प्रदान करता है, नए रिश्ते आपके बनते हैं, नए संबंधों का विकास होता है। नेक्स्ट पॉइंट हो जाएगा बच्चों का पालन। विवाह के द्वारा संतान की उत्पत्ति, उसका पालन पोषण किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका आर्थिक सहयोग। आर्थिक सहयोग से मतलब है आपका स्त्री है वह विवाह के बाद आर्थिक रूप से अपने जो उसका अपने पति पर निर्भर करती है।
तो आर्थिक सहयोग भी प्रदान करती है अपने पति को। एक दूसरे पर आर्थिक रूप से एक दूसरे पर निर्भरता दोनों की हो जाती है, ठीक है। आर्थिक सहयोग, आर्थिक सहयोग में हो जाएगा क्या है कि विवाह के बाद स्त्री अपने पति पर आर्थिक रूप से निर्भर करती है, परंतु अब वर्तमान में ये परिस्थिति बदल चुकी है। आजकल तो कई सारे पुरुष हैं जो अपनी जो पत्नियां हैं उन पर आर्थिक रूप से निर्भर करते हैं। इसके बाद आपका इसमें और आप जो पॉइंट है वो लिख सकते हैं। संस्कृति और सभ्यता की निरंतरता को बनाए रखना, धार्मिक कार्यों की पूर्ति करना, संपत्ति के अधिकारों का निर्धारण करना, मानसिक संतोष की प्राप्ति, रोगों से मुक्ति, ठीक है, इस तरीके के आप अन्य पॉइंट इसमें लिख सकते हैं। जो जितने भी विवाह थे, विवाह से संबंधित जितने भी एस्पेक्ट थे वो सभी यहाँ पे कंप्लीट कर दिए गए हैं। आप लोग कमेंट्स में बता सकते हैं कि आपको इनमें से कौन सा विवाह सबसे अच्छा लगा और आप कौन सा विवाह करना चाहेंगे। वैसे आपके चाहने से कुछ नहीं होगा, विवाह तो आपका घर वालों के चाहने से होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आज का ये वीडियो कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।